Hello lovely ladies, welcome to my channel. आप में से कई लोग जानना चाहते हैं कि प्रेग्नेंट होने के कितने दिन बाद प्रेगनेंसी के लक्षण जो हैं वो अपीयर होने लग जाते हैं, यानी कि दिखने लग जाते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि प्रेगनेंसी के कितने दिन के बाद जो सिम्टम्स होते हैं, लक्षण होते हैं, वो दिखने लगते हैं, ये कौन-कौन से सिम्टम्स होते हैं और ये प्रेग्नेंट होने के कितनी आ, कितनी ड्यूरेशन के बाद जो है अपीयर होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। जब आप रिलेशंस बनाती हैं अपने ओव्यूलेशन के टाइम पे, तो आपके एग की लाइफ दो दिन की होती है ज़्यादा से ज़्यादा, तो इन्हीं दो दिनों में फर्टिलाइजेशन हो जाता है। अब इस फर्टिलाइजेशन के बाद यानी कि स्पर्म और एग का आ, जो मिलन होता है, इसके बाद कुछ टाइम लगता है उसको इम्प्लांट होने में, यानी कि यूट्रस में जाके चिपकने में टाइम लगता है। आ, तो ये जो फर्टिलाइजेशन होता है ये तो फैलोपियन ट्यूब्स में होता है आपकी, और फिर ये धीरे धीरे करके जो एम्ब्रियो होता है ये मूव करता है यूट्रस की तरफ, और कुछ दिन के बाद जाके आपके यूट्रस से आ, ये चिपकता है। तो इसमें जो टाइम लगता है वो है कम से कम छः दिन का टाइम लगता है और ज़्यादा से ज़्यादा बारह दिन का टाइम लगता है। यानी कि फर्टिलाइजेशन के बाद, यानी कि आप कह सकती हैं रफली कि आपने जब रिलेशन बनाया है उसके भी करीब छः से बारह दिन का टाइम लगता है आपको प्रेग्नेंट होने में, यानी कि उस एम्ब्रियो को जाके यूट्रस में इम्प्लांट होने में। और फिर जो सिम्टम्स होते हैं प्रेगनेंसी के, ये इस इम्प्लांटेशन के बाद ही अपीयर होना स्टार्ट होते हैं। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि कौन से ऐसे सिम्टम्स होते हैं जो कंसीव करते ही, यानी कि इम्प्लांटेशन के बाद ही तुरंत दिखने लग जाते हैं। तो सबसे पहला सिम्टम जो होता है, जो सबसे पहले अपीयर होता है, आ, वो है इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग। यानी कि जब आपका फर्टिलाइज्ड एग जो होता है वो आपकी बच्चेदानी की लाइनिंग से चिपकने लगता है, तो उस प्रोसेस में क्या होता है कि कुछ जो ब्लड वेसल्स होते हैं वहाँ पे वो रप्चर हो जाते हैं, फट जाते हैं, जिसकी वजह से थोड़ी ब्लीडिंग आपको महसूस हो सकती है और इम्प्लांटेशन के प्रोसेस की वजह से आपको थोड़ी यूट्रस में क्रैम्पिंग भी महसूस हो सकती है। तो ये सिम्टम जो होता है ये पहला सिम्टम होता है प्रेगनेंसी का। इसको आप पीरियड से कंफ्यूज मत कीजिएगा, क्योंकि पीरियड की जो ब्लीडिंग होती है वो अलग होती है, आप जानती हैं थोड़ी हैवी होती है, जबकि ये जो ब्लीडिंग होती है इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग की, ये थोड़ी स्लाइट ब्लीडिंग होती है, थोड़ी सी ही ब्लीडिंग होती है और थोड़ी इसमें क्रैम्पिंग होती है, फिर ये रुक जाती है। तो इसको पीरियड के साथ कंपेयर नहीं कर सकते। ये एक पहला सिम्टम होता है आपके प्रेगनेंसी का। अब दूसरी चीज़ जो होती है, दूसरा सिम्टम होता है वो है वेजाइनल डिस्चार्ज। ये भी आपका कंसीव करते ही तुरंत बाद स्टार्ट हो सकता है, क्योंकि क्या होता है जब प्रेगनेंसी होती है तो आपकी बॉडी में उसके बाद हार्मोनल चेंजेस काफ़ी ज़्यादा स्टार्ट हो जाते हैं। इसकी वजह से क्या होता है कि आपके वेजाइना की जो वॉल होती है उसकी थिकनिंग होना स्टार्ट हो जाती है, यानी कि वो मोटी होने लगती है, उसके जो सेल्स होते हैं उसको उसकी जो लाइनिंग होती है वहाँ पे वो सेल्स जो हैं तेज़ी से ग्रो करने लगते हैं। इसकी वजह से आ, थोड़ा डिस्चार्ज होता है वहाँ पे, ये मिल्की वाइट डिस्चार्ज होता है जो कि आपके कंसीव करने के बाद स्टार्ट हो सकता है। अब ये नॉर्मल होता है, इसमें चिंता करने की कोई बात नहीं होती है, लेकिन अगर आपको ऐसा डिस्चार्ज हो रहा है जिसके साथ आपको इचिंग हो रही है या और कोई प्रॉब्लम हो रही है, जलन हो रही है या डिस्चार्ज बैड बैड स्मेलिंग है, तो उस कंडीशन में आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए। वो एक अलग चीज़ होती है क्योंकि वो इन्फेक्शन की तरफ इंडिकेट करता है। लेकिन जो ये प्रेगनेंसी वाला जो डिस्चार्ज होता है नॉर्मली, ये इसके साथ और कोई प्रॉब्लम एसोसिएटेड नहीं होती है, बस ये वाइट कलर का डिस्चार्ज होता है। और कुछ महिलाओं में तो ये प्रेगनेंसी के तुरंत बाद स्टार्ट होके पूरी प्रेगनेंसी तक भी रह सकता है, तो ये नॉर्मल होता है, इसमें कोई ऐसी घबराने की बात नहीं होती है। तो ये तो हो गया आपका सेकंड सिम्टम जो कि अपीयर हो सकता है आपकी प्रेगनेंसी के तुरंत बाद। अब कुछ सिम्टम्स होते हैं जो कि थोड़े दिन के बाद अपीयर होते हैं, लेकिन फिर भी आपके मिस्ड पीरियड से पहले अपीयर हो सकते हैं। तो यहाँ अब मैं आपको दो सिम्टम्स के बारे में बताती हूँ जो कि आपके पीरियड मिस होने के एक डेढ़ हफ्ते पहले से भी अपीयर हो सकते हैं। पहला इसमें जो सिम्टम है जो अपीयर होता है वो है कुछ चेंजेस जो कि आपके ब्रेस्ट्स में होते हैं। यहाँ पे आपके ब्रेस्ट में आपको भारीपन महसूस होने लगता है, टिंगलिंग सेंसेशन होती है, यानी कि झंझनाहट की फीलिंग हो सकती है, और टेंडरनेस होती है। टेंडरनेस का मतलब होता है छूने पे दर्द होना। इस टाइप के सिम्टम्स आपको अपने ब्रेस्ट्स में ये चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। साथ ही आपको एक और चेंज देखने को मिलता है जो वो ये है कि आपके निपल्स के अराउंड जो एक राउंडेड पोर्शन होता है जिसको कि एरियोला कहा जाता है, इसकी डार्कनिंग होने लग जाती है, यानी कि इसका कलर जो है वो गहराने लगता है, डार्क होने लगता है। तो ये कुछ चेंजेस हैं आपके ब्रेस्ट में जो होते हैं जो आपके पीरियड मिस होने से एक हफ्ता पहले भी आपको महसूस हो सकते हैं। अब मैं अगले सिम्टम की बात करूं जो कि आपके मिस्ड पीरियड से एक हफ्ते पहले भी अपीयर हो सकता है, वो है फटीग, यानी कि आपको बहुत ज़्यादा थकान महसूस होती है। पहले आप जितना एक्टिव महसूस करती थी अब आप डल महसूस करने लगती हैं, यानी कि थोड़ा सा भी काम करके आप थक जाती हैं, आपका मन करता है कि आप लेट जाएं, रेस्ट करें। तो ये भी जो चेंज होता है ये आपकी बॉडी में प्रेगनेंसी के बाद जो हार्मोनल चेंजेस होते हैं उनकी वजह से ये सिम्टम जो है वो आता है। तो इस तरीके से ये सिम्टम भी आपका मिस्ड पीरियड से पहले आ जाता है। अब अगर हम नेक्स्ट सिम्टम की बात करें जो कि आता है, ये थोड़ा और देर से अपीयर होता है। आ, करीब करीब आपका जो पीरियड की डेट होती है, जिस डेट पे आपका पीरियड आने वाला होता है, उसी के आसपास ये सिम्टम आपका स्टार्ट हो सकता है अगर आप प्रेग्नेंट हो गई हैं तो। और इसे कहते हैं मॉर्निंग सिकनेस। हालांकि इसे मॉर्निंग सिकनेस कहा जाता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये सिकनेस आपको केवल मॉर्निंग में ही महसूस हो, पूरे दिन भी कई लेडीज़ को ये प्रॉब्लम महसूस होती है। इसमें क्या होता है, आपको नोजिया होता है, जी मिचलाता है, उल्टी आने का मन करता है, और खाने में पर्टिकुलरली कुछ ऐसी चीज़ें खास ऐसी होती हैं जिनके लिए आपको बिल्कुल एवर्जन हो जाता है, यानी कि उनको देख के उनके बारे में सोच कर भी उबकाई आने लगती है। कई महिलाओं को जब खाना पक रहा होता है उसकी जो स्मेल आती है उसको वो टॉलरेट नहीं कर पाती हैं और उन्हें बिल्कुल उबकाई आने लग जाती है उस स्मेल की वजह से।
तो इस तरीके के ये जो मॉर्निंग सिकनेस के सिम्टम्स होते हैं ये अपीयर होने लग जाते हैं और ये जल्द से जल्द कब अपीयर हो सकते हैं, जब आपका पीरियड जो है वो उसकी एक्सपेक्टेड डेट थी तभी से ये शुरू हो सकते हैं। तो ये जो सिम्टम आपका होता है मॉर्निंग सिकनेस सिकनेस का, ये तो जनरली जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है प्रेगनेंसी का, यानी कि जो पहली तिमाही होती है प्रेगनेंसी की, पहले तीन महीने होते हैं, ज़्यादातर महिलाओं को इन्हीं तीन महीनों में ये सिम्टम परेशान करता है, पर कुछ महिलाओं को हो सकता है कि पूरी प्रेगनेंसी भर भी ये दिक्कत महसूस हो, तो उस केस में आपको अपने डॉक्टर के साथ कंसल्ट करना चाहिए। तो एक तो ये सिम्टम हो गया। अब अगले सिम्टम की अगर हम बात करें जो कि जग जाहिर है, सभी को पता है, जो सिम्टम आता है वो है मिस्ड पीरियड, यानी कि जिस डेट को आपने अपना पीरियड एक्सपेक्ट किया था वो वहाँ पे पीरियड आपका मिस हो जाता है, पीरियड नहीं आता है। यहाँ आपको एक बात जो और ध्यान में रखनी होगी वो ये है कि ये जो सारे सिम्टम्स होते हैं ये ज़रूरी नहीं है कि हर प्रेग्नेंट महिला में अपीयर हों, और ये भी होता है कि एक ही महिला में एक प्रेगनेंसी में कुछ अलग सिम्टम्स आए, दूसरी प्रेगनेंसी में वो सिम्टम्स ना आए, ऐसा भी पूरी तरीके से संभव है। अगली चीज़ जो आपको ध्यान रखनी चाहिए वो ये है कि ये जो सिम्टम्स हैं अगर आ भी रहे हैं आपके अंदर तो ज़रूरी नहीं होता है कि ये सिर्फ प्रेगनेंसी की ही वजह से हों। प्रेगनेंसी के सिम्टम्स ज़रूर होते हैं ये, लेकिन किन्हीं और कंडीशंस के साथ भी ये एसोसिएटेड हो सकते हैं, यानी कि किसी और वजह से भी ये सिम्टम आपकी बॉडी में अपीयर हो सकते हैं। तो आपको इन दो बातों का ध्यान रखना चाहिए और ये समझना चाहिए कि प्रेगनेंसी अगर कंफर्म करनी है तो वो तो सिर्फ आपके प्रेगनेंसी टेस्ट से ही कंफर्म होगी। और प्रेगनेंसी टेस्ट कब करना होता है? जब आपका पीरियड मिस हो गया, जो आपकी डेट थी एक्सपेक्टेड पीरियड की वो मिस हो जाती है, तो उसके कम से कम हफ्ते या दस दिन के बाद अगर आप यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट यानी कि यूपीटी करती हैं अपने घर पे आ, किट ला के मार्केट से, तो वहाँ पे ही उसी टेस्ट से कंफर्म हो सकता है कि आप प्रेग्नेंट हैं कि नहीं है। तो ये चीज़ भी आपको माइंड में रखनी चाहिए। तो होपफुली आपको आज का ये वीडियो कुछ यूज़फुल लगा होगा, काम का लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल पे आपको प्रेगनेंसी से रिलेटेड और भी कई वीडियोस मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।